Welcome my very very precious Taurus. कैसे हैं आप सब taurus? बहुत अच्छा लग रहा है इतने दिनों बाद आपकी एनर्जी में टैप इन करके taurus. और ये आपकी current feelings of your person reading है, जिसमें, जिसको हम you versus them के फॉर्मेट में करेंगे। तो ये रीडिंग बेसिकली um, ऐसी है कि अगर आप किसी पर्सन को पसंद करते हैं, किसी के लिए फीलिंग्स रखते हैं, आपका क्रश हो सकता है, कोई कनेक्शन हो सकता है, रिलेशन हो सकता है, वो पर्सन आपके लिए क्या फील कर रहा है, क्या इंटेंशंस हैं पर्सन के आपके लिए, आपको किस तरीके से देख रहे हैं, ये सारी चीज़ें हम जानने की कोशिश करेंगे। बट इस रीडिंग को इस बार हम you versus them के फॉर्मेट में करेंगे taurus, तो हम आपकी फीलिंग्स और इमोशंस भी जानने की कोशिश करेंगे साथ में। ओके, ऑल्सो what <laughs> also आपकी दो रीडिंग्स ऑलरेडी मैं सितंबर की अपलोड कर चुकी हूँ। एक तो आपके ओवरऑल लाइफ की प्रेडिक्शन, गाइडेंस और ब्लॉकेजेस वाला वीडियो, अगर आपने नहीं देखा हो तो डिस्क्रिप्शन में मैं टाइम स्टैम्प्स दे दूँगी। प्लस आपकी लव रीडिंग भी मैं कर चुकी हूँ, जिसमें हमने आपकी लव लाइफ का पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर देखा है। और ये जो रीडिंग्स है ये प्योरली फीलिंग्स पे बेस्ड है, ठीक है। तो एक और चीज़ का ध्यान रखिएगा कि ओनली टेक what resonates. जब भी हम टैरो रीडिंग देखें तो हम बहुत ही माइंडफुली और समझदारी के साथ में देखें, ये सोच के देखें कि आपको इनसाइट्स मिलें, you know, और आपको आपकी सिचुएशन बेटर तरीके से समझने को मिले, आपके पर्सन की फीलिंग्स आपको अच्छे से समझने को मिले। बट हमेशा जितना खुद से रिलेट कर पा रहे हैं उतना ही खुद पे लें, ठीक है। ऐसे रीडिंग्स को देखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। ओके, आपके पर्सन की फीलिंग्स है wheel of fortune, nine of swords, okay, ten of pentacle and the tower. Oh my god, okay. So सबसे पहला जो कार्ड आया है वो व्हील ऑफ फॉर्च्यून है और उसके पास में जो कार्ड आया है वो नाइन ऑफ सॉर्ड्स है। व्हील ऑफ फॉर्च्यून और नाइन ऑफ सॉर्ड्स साथ में आके ये बता रहे हैं taurus कि आप दोनों के कनेक्शन में कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं जिसके कारण आपका, आपके जो पर्सन हैं वो थोड़े से परेशान फील कर रहे हैं, ओवर थिंकिंग कर रहे हैं और थोड़े से डिफ़िकल्ट इमोशंस को फील कर रहे हैं, नेगेटिव इमोशंस को फील कर रहे हैं और परेशान है समहाउ इस कनेक्शन, इस कनेक्शन से परेशान नहीं है, इस कनेक्शन में जो चीज़ें हो रही हैं उनसे थोड़े से अपसेट दिख रहे हैं या परेशान दिख रहे हैं। एक और चीज़ यहाँ पे समझ में आ रही है कि व्हील ऑफ फॉर्च्यून से कि ऐसा लग रहा है कि कुछ सर्कमस्टांसेस ऐसे क्रिएट हुए हैं आप दोनों के कनेक्शन में जो शायद से इनके हाथों में नहीं थे, because यहाँ पे जो इनकी ओवर थिंकिंग है या फिर जितना ये यहाँ पे परेशान दिख रहे हैं उसका रीज़न देखिए, यहाँ पे परेशान हैं और, अ, यहाँ पे थोड़ा सा गिल्ट दिख रहा है या फिर ओवर थिंकिंग दिख रही है, नेगेटिव थिंकिंग दिख रही है, पेनफुल इमोशंस दिख रहे हैं जिनको हैंडल करना या प्रोसेस करना मुश्किल हो रहा है इस पर्सन के लिए। और ये जो चीज़ें ये फील कर रहे हैं, अम, इन्हें ऐसा फील हो रहा है कि ये डेस्टिनी की वजह से हुआ है, because यहाँ पे व्हील ऑफ फॉर्चून है। तो कुछ ऐसी चीज़ें हुई जो शायद इनके हाथों में नहीं थी, कुछ डेस्टिनी ने ऐसा टर्न लिया कि इस कनेक्शन को लेके ये पर्सन परेशान दिख रहे हैं। दूसरे जो दो कार्ड है वो भी बड़े, अम, ऐसे ही दिख रहे हैं कि टेन ऑफ पेंटिकल है यहाँ पे। टेन ऑफ पेंटिकल एक हैप्पी रिलेशनशिप बताता है, हैप्पी फैमिली बताता है। टेन ऑफ पेंटिकल बता रहा है कि आप दोनों की, अ, हिस्ट्री रही है साथ में, कुछ बहुत टाइम से आप इस पर्सन को जानते हैं ऐसा लग रहा है। और, अ, ये जो पर्सन, ये जो हैप्पी फैमिली वाली वाइब्स हैं या फिर ये कनेक्शन है हैप्पी फैमिली वाला, वो शायद से ब्रेक हुआ है because यहाँ पे टावर दिख रहा है। टावर क्या बताता है? एस्टैब्लिशमेंट का गिरना, मतलब स्टेबिलिटी का गिरना। Ten of pentacle solid stability बताता है। <coughs> I am sorry. Stability क्या होती है? एक स्टेबल कनेक्शन जो बहुत समय से चला आ रहा है, बट वो जो स्टेबिलिटी है वो टावर से ब्रेक होना। यहाँ पे टावर बता रहे हैं कि इस पर्सन के दिमा-, दिमाग में ऐसा चल रहा है कि जो स्टेबिलिटी थी इस कनेक्शन की या फिर जो एक अच्छा सॉलिड कनेक्शन था वो ब्रेक हो गया है, अब ख़त्म हो गया है, या फिर टेम्प्रेरी कुछ प्रॉब्लम्स आई हैं शायद से आपके कनेक्शन में। ऑन द अदर हैंड जो आप हैं, आप भी कुछ ऐसा ही महसूस कर रहे हैं। आप फाइव ऑफ सॉर्ड्स फील कर रहे हैं इस कनेक्शन के लिए, मतलब कि आपकी एनर्जी देख के भी समझ में आ रहा है कि यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट हुआ है जिसकी वजह से आप परेशान हैं। और क्योंकि यहाँ पे तीन लोग दिख रहे हैं तो कुछ लोगों के लिए ये जो कॉन्फ्लिक्ट या आर्ग्यूमेंट्स या कोई जो भी परेशानी आपके कनेक्शन में आई है, अम, उस कुछ लोगों के लिए ऐसा हो सकता है कि थर्ड चीज़ कोई सर्कमस्टांसेस हो या फिर कोई पर्सन हो जिसकी वजह से प्रॉब्लम्स आई हैं। तो आप भी इस चीज़ को फील कर रहे हो कि जैसा आपने सोचा था चीज़ें वैसी नहीं हुई, यहाँ पे कॉन्फ्लिक्ट्स हुए हैं और यहाँ पे the empress की एनर्जी है, बट उसके बाद भी आप, अम, वेट कर रहे हैं कि कुछ बेटर चीज़ें मैनिफेस्ट हो और कुछ बेटर चीज़ें क्रिएट हो। बिकॉज द एम्प्रेस जो कार्ड होता है, दिस कार्ड इज़, um, ये कार्ड बोलता है कि आप किसी नई चीज़ को बर्थ देना चाहते हैं, मतलब कुछ नया शुरू करना चाहते हैं या फिर चीज़ों को रिफ़्रेश करना चाहते हैं। बिकॉज आप यहाँ पे द एम्प्रेस को देखोगे, एम्प्रेस यहाँ पे प्रेग्नेंट है, तो यहाँ पे प्रेगनेंसी एग्जैक्टली क्या डिपिक्ट कर रही है? Not typically pregnancy depict कर रही है बस, बट किसी नई चीज़ को बर्थ देना डिपिक्ट कर रही है। तो आपके मन में आ रहा है कि कुछ नया हो, कुछ नया शुरू हो, you know आप एक नई साइकिल या नया सीज़न एक्सपेक्ट कर रहे हैं इस पर्सन के साथ में। एट द सेम टाइम आप इस पर्सन के लिए क्वीन ऑफ कप्स फील कर रहे हैं। तो आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, क्वीन ऑफ कप्स आपकी एनर्जी है। तो क्वीन ऑफ कप्स क्या बता रही है? ये बता रही है कि आप बहुत ही केयरिंग हैं इस पर्सन के टूवर्ड्स, बहुत ज़्यादा नर्चरिंग है और बहुत ज़्यादा सपोर्टिव हैं। इवन दो दिख रहा है कि प्रॉब्लम्स आई हैं यहाँ पे, बट जो आपका एटीट्यूड है इस पर्सन के टूवर्ड्स वो बहुत ही नर्चरिंग, प्यारा एटीट्यूड है, सपोर्टिंग एटीट्यूड है। तो इवन दो चीज़ों में प्रॉब्लम्स आ रही हैं, बट आपकी जो फीलिंग्स दिख रही है बहुत ही प्यार भरी दिख रही है इस पर्सन के लिए। यहाँ पे स्ट्रेंथ है और टेम्परेंस है और टेन ऑफ कप्स है, wow, and page of swords है। ओके, यहाँ पे बहुत ही पॉजिटिविटी दिख रही है। सबसे पहले तो आपके पर्सन के फीलिंग्स में स्ट्रेंथ आया है। अगेन जो स्ट्रेंथ की एनर्जी है हमें फिर से बता रही है एग्जिस्टेंस टावर का और नाइन ऑफ सॉर्ड्स का, because strength बताता है कि कनेक्शन में बहुत सारे अप्स एंड डाउन्स आए हैं, प्रॉब्लम्स आई हैं इस कनेक्शन में, um, और उसके बाद भी ये पर्सन की जो फीलिंग्स हैं वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है आपके टूवर्ड्स और इस कनेक्शन के टूवर्ड्स। मतलब ये पर्सन जानता है कि यस परेशानियां हैं, परेशानियां आई हैं, शायद प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने में बहुत मुश्किल होगी, but stand what I am saying, I think I am fumbling. <laughs> So but still इस पर्सन का जो डिज़ायर अभी अगर मैं बताऊँ कि करंटली ये क्या फील कर रहे हैं, तो करंटली ये स्ट्रेंथ फील कर रहे हैं आपके लिए, मतलब कि या इस कनेक्शन के लिए, मतलब कि ये इस कनेक्शन में रहना चाहते हैं इवन दो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, स्ट्रगल्स हैं, परेशानियां हैं। हम्म, एक स्ट्रॉन्ग बॉन्ड है आप दोनों का जो बहुत ही ईजिली यहाँ पे ख़त्म नहीं हो सकता, और इस चीज़ का रियलाइजेशन है इस पर्सन को। यहाँ पे टेम्परेंस की एनर्जी भी है। टेम्परेंस की एनर्जी शायद मेरे ख्याल से सबसे ब्यूटीफुल एनर्जी होती है फीलिंग्स और इमोशंस में आने के लिए। मैं इस कार्ड को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करती हूँ, स्पेशली जब ये ऐसी सिचुएशंस में आता है तो, because temperance ये बताता है कि अगेन कि दो ऐसे लोग साथ में हैं जो बहुत ही अलग-अलग बैकग्राउंड से बिलोंग करते हैं, या फिर जिनकी सोच अलग-अलग है, शायद रिलीजन अलग-अलग है, लाइफस्टाइल अलग-अलग है, I don't know, बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस हैं इनकी साइड और आपकी साइड में। उसके बाद भी टेम्परेंस ये बताता है, या फिर मिसअंडरस्टैंडिंग्स है, या फिर जो सोचने का तरीका है, एक्शन लेने का तरीका है, वो बहुत अलग-अलग है शायद आप दोनों का। बट टेम्परेंस एक्चुअली बताता है कि ये पर्सन चाहते हैं कि आप डिफरेंसेस के बाद भी, परेशानियों के बाद भी um, आप दोनों में एक कंपैटिबिलिटी आए, you know, अब कंपैटिबिलिटी मतलब ची, अब चीज़ें, अगर कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो तो क्लियर हो, अगर कोई डिफरेंसेस हो तो वो सॉल्व हो। ये एक प्योर इंटेंशन है इस पर्सन का आपके टुवर्ड्स कि ये चाहते हैं कि एक बैलेंस क्रिएट हो। टेम्परेंस मतलब ही होता है बैलेंस बनाना, और टेम्परेंस का मुझे बहुत ही सैड फील होता है कि यूट्यूब पे अब अलाउड नहीं है ट्रेडिशनल टैरो डेक्स यूज़ करना, because real tarot के मीनिंग्स उसी डेक में समझ में आते हैं हमें। बट अगर वो डेक में हम देखते हैं तो दो दो कप्स का पानी होता है जिसे एंजल्स मिक्स कर रहे होते हैं, you know. So it's like कि आप आप अलग ग्लास ऑफ वाटर हैं, आपके पर्सन अलग ग्लास ऑफ वाटर हैं, बट पानी मिक्स हो रहा है, मतलब कि एक कंपैटिबिलिटी या बैलेंस फॉर्म हो रहा है। तो यहाँ पे वो चीज़ आपके पर्सन के इंटेंशंस में या फीलिंग्स में दिख रही है कि चाहते हैं कि कंपैटिबिलिटी बैलेंस हो, मिक्स हो चीज़ें, मतलब कि थोड़ा सा आप एडजस्ट करो, थोड़ा सा पर्सन एडजस्ट करे। ये इनके प्योर फीलिंग्स और इंटेंशंस दिख रहे हैं। और यहाँ पे टेन ऑफ कप्स की एनर्जी भी है। यहाँ पे देखिए टेन ऑफ पेंटिकल था। टेन ऑफ पेंटिकल जब आता है तो ऐसी चीज़ें बताता है जो सॉलिड फॉर्म में हो, जिसे लोग देख सकें। जैसे अगर आप रिलेशनशिप में हैं या फिर आप किसी के लिए फीलिंग्स रख रहे हो तो जब तक आप किसी को बताओगे नहीं कोई देख नहीं पाएगा कि आप आप किसी के साथ में रिलेशनशिप में हो, जब तक आप खुद से नहीं बताओगे। पेंटिकल is something like कि ऑलरेडी सबको पता है आप मैरिड हैं या फिर इतने सालों से साथ में हैं कि आपके फ्रेंड्स को पता है कि आप दोनों रिलेशनशिप में हैं। तो पेंटिकल प्रैक्टिकल चीज़ें होती हैं जो सोसाइटी देख सकती है, हमारे फ्रेंड्स देख सकते हैं। टेन ऑफ कप्स इमोशनल चीज़ होती है, फीलिंग्स होती हैं। Ten of cups pure feelings होती हैं जो शायद कोई देख नहीं रहा है या फिर कोई समझ नहीं रहा है। तो यहाँ पे टेन ऑफ कप्स आया, मतलब कि पर्सन के थॉट्स में आप हैं, थॉट्स में ये आपके साथ में एक हारमोनियस कनेक्शन सोच रहे हैं, एक हैप्पी लाइफ आपके साथ में सोच रहे हैं, you know. सो यहाँ पे वो चीज़ दिख रही है। और उसके बाद यहाँ पे पेज ऑफ सॉर्ड्स भी है। पेज ऑफ सॉर्ड्स बहुत ही क्लासिक कार्ड है जो अक्सर <laughs> करंट फीलिंग्स में आता है। और पेज ऑफ सॉर्ड्स बताता है कि पर्सन कॉन्स्टेंटली ये जानने और समझने की कोशिश कर रहा है कि आप क्या फील कर रहे हैं, इनके लिए क्या फील कर रहे हैं, आपकी लाइफ में क्या चल रहा है, आप सोशल मीडिया पे क्या पोस्ट कर रहे हैं, मतलब कि आपके बारे में जानने समझने की कोशिश कर रहे हैं, आपके लिए रिसर्च कर रहे हैं, <laughs> राइट। सो यहाँ पे यस ये पर्सन खुद तो पॉजिटिव है ही, साथ में ये भी देख रहा है कि क्या आप क्या फील कर रहे हैं और आप द लवर्स फील कर रहे हैं इस पर्सन के लिए। हम्म तो yes you love this person और स्ट्रॉन्ग बॉन्ड यहाँ पे दिख रहा है आपकी साइड से द लवर्स से।
उसके बाद में है ace of pentacle, yes, and five of wands. Oh my god, यहाँ पे जब भी आपके um, कुछ पॉजिटिव कार्ड होते हैं उसमें कुछ कॉन्फ्लिक्टिंग कार्ड्स आ जाते हैं। यहाँ पे एस ऑफ पेंटिकल है, आप इस पर्सन को अपॉर्चुनिटी की तरह देखते हैं, आप इस पर्सन को एकदम वैसे ही देखते हैं जैसे मैंने the empress से बत, बताया था कि इस कनेक्शन में बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है, और आप इस पर्सन को ऐसे देखते हैं, पेंटिकल की तरह देखते हैं कि यही मेरा पेंटिकल है, इसी पर्सन के साथ मुझे फ्यूचर चाहिए या फिर मुझे स्टेबिलिटी चाहिए या फिर मैरिड लाइफ चाहिए, you know, ऐसे आप इस पर्सन को देख रहे हो। But at the same time यहाँ पे फिर से फाइव ऑफ वांस आया है, जैसे पहले फाइव ऑफ सॉर्ड्स आया था, जो बता रहा है कि पर कॉन्फ्लिक्ट्स इतने ज़्यादा हैं कि um, ये पॉजिटिव एनर्जी आती है, फिर कॉन्फ्लिक्ट की एनर्जी आ जाती है। What is happening? The emperor है बॉटम ऑफ the deck में, पावर कपल दिख रहे हैं आप लोग। बॉटम ऑफ द डेक में एम्परर है, यहाँ पे एम्परस है, यहाँ पे नाइट ऑफ सॉर्ड्स भी है, ओके, और फोर ऑफ पेंटिकल भी है। एक साइड नोट देना है मुझे, साइड नोट सबके लिए नहीं होगा ये। ऐसा दिख रहा है कि हो सकता है आप में से कुछ लोगों में ईगो क्लैशेस हुए हों, ईगो कुछ आप दोनों में ही कुछ ईगो क्लैशेस हुए हैं, कुछ बातें हुई हों, because एक पर्सन बहुत गुस्से में दिख रहा है दूसरे पर्सन को लेके, और जो दूसरा पर्सन है, मतलब रिलेशनशिप को दोनों ने होल्ड करके रखा हुआ है, बट एक पर्सन है जो बहुत ज़्यादा गुस्सा दिख रहा है और जो दूसरा पर्सन है वो एक इस पर्सन से डिसअपॉइंटेड दिख रहा है, इवन दो कनेक्शन में ये भी रहना चाहता है। तो दो लोग थोड़ा आपस में लड़ते हुए दिख रहे हैं। हम्म, और चीज़ें देखते हैं आपके पर्सन क्या फील कर रहे हैं और आपके लिए। मैं बहुत ज़्यादा ज़्यादा शफल कर रही हूँ, तो जो शफलिंग का पार्ट है मैं हटा दूँगी सो that आपको वो इतना ज़्यादा इंटरप्शन फील ना हो, right? Okay, what do we have? We have six of wands and two, do, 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 three of pentacle, positive. <laughs> Okay, not so positive. Okay, see, आ, यहाँ पे सबसे पहले इम्पॉर्टेंट ये दो कार्ड्स हैं, सेवन ऑफ सॉर्ड्स और थ्री ऑफ सॉर्ड्स। इस कनेक्शन की प्रॉब्लम दिख रही है स्नीकीनेस, आपके पर्सन हर्ट फील कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा हर्ट फील कर रहे हैं, और नाइन ऑफ वांस फील कर रहे हैं। यहाँ पे या तो आपने अपने पर्सन से कुछ झूठ बोला है या फिर आपके पर्सन ने आपसे कुछ झूठ बोला है, किसी ने किसी पे हो सकता है कि चीट किया है या फिर इग्नोर करना शुरू किया है। कुछ स्नीकीनेस, कुछ गलत काम इस कनेक्शन में किसी ने किया है।
और मैं क्यों बोल रही हूँ कि ये ज़रूरी नहीं है कि आपके पर्सन ने ये स्नीकीनेस की हो, because यहाँ पे एक बहुत ही वियर्ड सी एनर्जी है। इस स्नीकीनेस के बाद थ्री ऑफ सॉर्ट्स की एनर्जी है। तो अगर आपके पर्सन ने आपके साथ कुछ गलत किया है तो वो भी इक्वली हर्ट फील कर रहे हैं। या तो आपने कुछ गलत किया इनके साथ या फिर इन्होंने कुछ स्नीकीनेस दिखाई है, जिसने भी ये चीज़ की हो, बट यहाँ पे हर्ट ये पर्सन बहुत ज़्यादा फील कर रहा है उस चीज़ की वजह से, इस स्नीकीनेस की वजह से जो यहाँ पे सेवन ऑफ सॉर्ट्स से दिख रही है। तो आ, हो सकता है इन्होंने ही चीट किया हो या फिर आपने किया हो या फिर आ, किसी ने इग्नोर करना शुरू कर दिया, झूठ बोलना शुरू कर दिया, मैनिपुलेट करना शुरू किया, चीज़ें छुपानी शुरू की और उस चीज़ का इफ़ेक्ट आपके कनेक्शन पे बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग दिख रहा है। और नाइट ऑफ वांस की energy bottom of the deck में आपके पर्सन की दिख रही है। नाइट ऑफ वांस की एनर्जी आपके पर्सन को यहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़ख्मी दिखा रही है कि ये स्ट्रगल कर कर के थक गए हैं। अब ये स्ट्रगल क्यों कर रहे हैं, हो सकता है इनकी ही गलतियों की वजह से स्ट्रगल कर रहे हों या फिर आपकी भी गलती हो सकती है। मैं आपको ज़्यादा बोलती नहीं हूँ because मुझे पता है कि आप लोग ऐसे नहीं हैं taurus, बट स्टिल अगर आपने भी कुछ गलती की हो तो it's okay, हम सब गलतियाँ करते हैं। बट यहाँ पे नाइन ऑफ वांस देख के समझ में आ रहा है कि पर्सन लड़ लड़ के थक गया। ये किससे लड़ रहा है I don't know, but this person is fighting with someone. अब यहाँ पे मुझे नाइट क्वीन ऑफ सॉर्ट्स की एनर्जी दिख रही है और यहाँ पे डेविल की एनर्जी दिख रही है। ओ my God, देखिए अगेन एक साइड नोट है कि हो सकता है कि आपके पर्सन किसी थर्ड पार्टी सिचुएशन में फंसे हुए हैं और थर्ड पार्टी सिचुएशन नहीं तो किसी पर्सन का प्रेशर या डोमिनेंस इनकी लाइफ में हो सकता है, because यहाँ पे क्वीन ऑफ सॉर्ड्स दिख रही है। अक्सर queen of swords third party situation के लिए आती है और डेविल भी उसी लिए आता है। तो यहाँ पे ऐसा लग रहा है कि कोई पर्सन है जो इन्हें कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा है शायद से, और इसीलिए शायद से यहाँ पे आ, ये थका हुआ महसूस कर रहे हैं कि मुझसे नहीं हो रहा, मुझे अब और नहीं लड़ना है, मुझे एक हारमोनियस कनेक्शन चाहिए taurus के साथ में, समझ रहे हो। तो टॉक्सिसिटी यहाँ पर है, काफ़ी ज़्यादा टॉक्सिसिटी दिख रही है, बट यहाँ पे जो ब्यूटीफुल चीज़ें हैं वो ज़्यादा हैं एक्चुअली, टॉक्सिसिटी से ज़्यादा यहाँ पे अच्छी चीज़ें मुझे दिख रही हैं। यहाँ पे दिख रहा है सिक्स ऑफ वांस और यहाँ पे दिख रहा है थ्री ऑफ पेंटिकल। ओके, तो सिक्स ऑफ वांस बता रहा है कि जो भी struggles, because six of wands क्या डिपिक्ट करता है, बहुत ही ब्यूटी है इस कार्ड में। This card is so beautiful और टैरो इन जनरल इतने प्रोफाउंड और डीप होते हैं, तो मुझे लगता है कि मुझे डीप में एक्सप्लेन करना चाहिए। तो जैसे हम आ, कौन से कार्ड को अभी डिस्कस कर रहे थे थोड़े टाइम पहले, आई हाँ टेम्परेंस को डिस्कस कर रहे थे। टेम्परेंस भी बहुत ब्यूटीफुल एनर्जी होती है, वैसे ही सिक्स ऑफ वांस भी होता है। अब देखिए सिक्स ऑफ वांस की एनर्जी कैसी होती है ना, अब इस कार्ड में इसे जिस तरीके से डिपिक्ट किया है कि एक पर्सन है जिसे लोग प्रेस कर रहे हैं, जो बहुत ही ऑनरेबल दिख रहा है अपनी कम्युनिटी में और लोग क्लैप कर रहे हैं इस पर्सन के लिए, ऐसा लग रहा है कुछ जीत के आया है। सो बेसिकली ये कार्ड डिपिक्ट करता है um, कि आप टिपिकल टैरो में क्या डिपिक्ट करता है कि आप किसी वॉर पे गए हैं, ये एक सोल्जर का कार्ड है, समझ लीजिए कि एक सोल्जर है जो वॉर पे गया है, बहुत सालों से वॉर पे है, बैटल फील्ड पे है, लड़ रहा है, भूखा है, ज़ख्मी है, बहुत ज़्यादा मुश्किलें इस पर्सन ने झेली है, बट उसके बाद वो पर्सन उस वॉर को जीत के, वो सोल्जर, उसकी टीम उस वॉर को जीत के घर लौट के आते हैं और जो कम्युनिटी होती है, जो गांव वाले होते हैं, उस पर्सन को या उस सोल्जर की जो विक्ट्री है उसको सेलिब्रेट करते हैं, उसको प्रेस करते हैं। तो यहाँ पे बेसिकली सिक्स ऑफ वांस आना क्या बता रहा है कि बहुत ही मुश्किलें हैं, बट स्टिल ये पर्सन इस कनेक्शन में विन चाहता है, जीत चाहता है या फिर इस कनेक्शन को सक्सेसफुल चाहता है। अब यहाँ पे अगेन दिख रहा है स्ट्रेंथ है, स्ट्रेंथ देखिए ये सेम ही पर्सन है, स्ट्रेंथ से समझ में आ रहा है ना कि ये पर्सन ये मुश्किलें आई हैं, यहाँ भी मुश्किलें आई हैं, यहाँ पे भी मुश्किलें हैं, बट स्टिल ये पर्सन चाहता है उन मुश्किलों के बाद भी, उस वो बैटल ग्राउंड पे रहने के बाद भी जो डिज़ायर है वो विन का डिज़ायर है। और उसके बाद यहाँ पे थ्री ऑफ पेंटिकल है। अब देखिए थ्री ऑफ पेंटिकल मतलब समझिए कैसे टैरो रीडिंग वर्क करती है। आज मैं टैरो के बारे में इतना ब्रैग क्यों कर रही हूँ मुझे नहीं पता। <laughs> It's one of those days जहाँ पे मुझे एनीवेज सो यहाँ पे देखिए थ्री ऑफ पेंटिकल क्या होता है। चलिए मैं आपको अपनी लैंग्वेज में, जो साउथ एशियंस होंगे अब आप लोग को अपनी लैंग्वेज में बताती हूँ। थ्री ऑफ पेंटिकल होता है समझ लो भूमि पूजन करना, मतलब कि जब आप कोई घर बनाते हो या फिर कोई ऑफिस बनाते हो, कोई भी बिल्डिंग आप शुरू करते हो बनाना, तो सबसे पहले जो उसकी नींव रखी जाती है उसको थ्री ऑफ पेंटिकल बोलते हैं। मतलब इस कार्ड का वही होता है कि किसी जो आप एक बिल्डिंग बनाना चाह रहे हो उसकी एक नींव रख रहे हो आप, एक नींव, यही टिपिकल टैरो में इसका थ्री ऑफ पेंटिकल का मीनिंग होता है। तो यहाँ पे हमने पहले क्या देखा था कि एक जो टावर है वो ब्रेक हो गया, गिर गया, टावर गिर, गिर गया, स्टेबिलिटी गिर गई। बट थ्री ऑफ पेंटिकल क्या बता रहा है कि हम वापस से उस टावर को बिल्ड करना चाहते हैं, वापस से उस टावर को हम बिल्ड करना चाह रहे हैं, राइट। तो यहाँ पे दिख रहा है कि यस, जो स्टेबिलिटी यहाँ पे ख़त्म हुई है, ये पर्सन उस स्टेबिलिटी को वापस से रीबिल्ड करने की कोशिश कर रहा है या चाहता है, ये इनकी फीलिंग्स में दिख रहा है। ओके, अब देखिए मैं बहुत ही आपको एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ बताती हूँ taurus, कि अगर आपके पर्सन, अगर ये कोई ऐसा कनेक्शन है जो ख़त्म हो चुका है बहुत पहले, एक साल पहले, दो साल पहले, तो ये आपकी रीडिंग नहीं हो सकती है। और अगर कुछ महीनों से आपकी बात ही नहीं हुई है इस पर्सन से, फिर मैं आके आपको पॉजिटिव चीज़ बताना शुरू कर दूँ, फिर आप डिल्यूजन में चले जाओ कि अरे ये पर्सन अभी भी मेरे लिए ऐसा फील करता है। No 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 no, okay. Current feelings of your person, मतलब कि जो ये टावर गिरा है और ये सब चीज़ें हुई हैं, उसके बाद भी अगर आपको आपके पर्सन का पॉजिटिव एटीट्यूड दिख रहा है, क्योंकि मैंने पॉजिटिविटी तो बहुत सारी बताई है ना इस रीडिंग में कि ये पर्सन काफ़ी पॉजिटिव है इस कनेक्शन को लेके, तो थोड़ा बहुत पॉजिटिव तो उसने पिछले कुछ महीनों में आपको शो किया ही होगा ना, और अगर नहीं किया है तो this is not your reading. यहाँ पे हमको कोई डिल्यूजन, डिल्यूजनल वर्ल्ड में नहीं रहना है, ओके। Um, ये एक टैरो रीडिंग एनालिसिस और कंफर्मेशन होता है। अगर आपको पॉजिटिव एटीट्यूड दिखा है आपके पर्सन का पिछले कुछ महीनों में, थोड़ा बहुत भी, भले ही पाँच परसेंट भी क्यों ना दिखाओ, अगर दिखा है तो फिर ये पॉजिटिविटी आपके लिए है, अगर नहीं दिखा है तो फिर this is not for you. तो इसीलिए मैंने स्टार्टिंग में क्या बोला था, हमेशा समझदार बन के रहना है, समझदारी से चलना है। बट इतनी पॉजिटिविटी के बाद भी मैं फिगर आउट नहीं कर पा रही हूँ कि यहाँ पे सेवन ऑफ सॉर्ट्स क्यों आया है, क्योंकि अभी भी कुछ लाइंग, चीटिंग या ऐसी चीज़ें यहाँ पे एग्जिस्ट करते हुए दिख रही हैं। ओके, अब आप क्या फील कर रहे हैं इस पर्सन के लिए? ओके, आप फ्यूरियस फील कर रहे हैं। Two of wands and okay okay so यहाँ पे मुझे समझ में आ रहा है taurus कि आप नाइट ऑफ सॉर्ट्स की एनर्जी में हैं, जहाँ पे आप नाराज़ दिख रहे हैं अपने पर्सन से, फ्यूरियस दिख रहे हैं। यस, हो सकता है कि इन्होंने ऐसा कुछ किया हो जिसकी वजह से आप इस पर्सन से नाराज़ हैं। यहाँ पे टू ऑफ वांस की एनर्जी है। टू ऑफ वांस की एनर्जी बता रही है कि आपको कोई डिसीज़न लेना है, कोई डिसीज़न मेकिंग करनी है। शायद आप में से कुछ लोग इस कनेक्शन के ऐसी जगह पे स्टैंड कर रहे हैं जहाँ पे आप ये सोच रहे हो कि इस कनेक्शन के ठीक होने का वेट किया जाए या फिर मैं मूव ऑन कर लूँ, ये पर्सन कभी ठीक करेगा या नई चीज़ें करेगा या फिर मुझे क्या करना चाहिए। तो आप यहाँ पे आपको कोई डिसीज़न लेना है, आप में से कुछ लोग ले चुके होंगे और आप में से कुछ लोग लेने वाले होंगे। और उसके बाद यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपको भी पर बहुत ज़्यादा क्लियर समझ में नहीं आ रहा है अभी कि क्या डिसीज़न लेना चाहिए। आपके भी आंखों पे थोड़ी सी पट्टी बंधी हुई है अभी। तो ये थोड़ी सी चीज़ है जिस पे आप वर्क करते हुए दिख रहे हो मुझे अगले कुछ दिनों में, जहाँ पे आप रियलिटी सीख कर रहे हो, जानने और समझने की कोशिश कर रहे हो कि आपको एक्चुअली करना क्या चाहिए, because आपके पास ऑप्शन दिख रहा है कि आपको वेट करना है, नहीं करना है, चीज़ें सुधरने का इंतज़ार करना है, कॉम्प्रोमाइज़ इस कनेक्शन में करना है या नहीं करना है, बिकॉज फॉर श्योर हमने यहाँ पे टॉक्सिसिटी देखी है। तो यस, अब लेट्स सी मूविंग ऑन और कुछ जानने की कोशिश करते हैं चीज़ें। Okay, we have King of Pentacle, And four of pentacle. King of pentacle कौन है? किंग ऑफ पेंटिकल आप हैं। Page of wands and the magician. Okay, so see, अभी टू बी ऑनेस्ट जो यहाँ पे फीलिंग्स दिख रही हैं taurus, वो ऐसी हैं कि अभी भी किंग ऑफ पेंटिकल को इस पर्सन ने अपने दिल से लगा के रखा हुआ है और ये पर्सन छोड़ नहीं रहा है। तो जो भी कुछ परेशानियाँ मुश्किलें आई हैं, जिसने भी गलती की हो, ये सबसे पहले कार्ड क्या आया है? किंग ऑफ पेंटिकल आया है और उसके बाद क्या आया है? फोर ऑफ पेंटिकल आया है। ये देखिए, इस पर्सन ने अपने पेंटिकल को दिल से लगा के रखा हुआ है। इवन दो ये छोड़ के जाने की कोशिश कर रही है, निकल रही है, बट नहीं, चीज़ें कितना भी डिटैचमेंट आ गया हो, बट अभी भी इस पर्सन ने इस पेंटिकल को दिल से अपने लगा के रखा है, संभाल के रखा हुआ है। और ये आप हैं पेंटिकल, किंग ऑफ पेंटिकल, चाहे आप मेल हो चाहे आप फीमेल हो, उससे फ़र्क नहीं पड़ता है। तो यहाँ पे दिख रहा है कि जो भी चीज़ें हैं ये पर्सन ने अभी भी आपको अपने दिल से लगा के रखा हुआ है, बहुत क्लोज आपको रखा हुआ है और let go आपको इस पर्सन ने नहीं किया है। यहाँ पे पेज ऑफ वांस की एनर्जी है। पेज ऑफ वांस की एनर्जी इनका इंटरेस्ट दिखा रहा है आपके टुवर्ड्स, और इनका जो इंटरेस्ट दिख रहा है आपके टुवर्ड्स वो पेज के फॉर्म में आया है, पेज ऑफ वांस आया है। पेज ऑफ वांस बहुत ज़्यादा फिजिकल अट्रैक्शन भी बताता है कई बार, but at the same time page of wands ये भी बताता है कि अगर बहुत टाइम से हम नो कॉन्टैक्ट में हैं या फिर बहुत टाइम से हमने अच्छे से बात नहीं की है, झगड़ा ही हो रहा है, कॉन्फ्लिक्ट ही हो रहा है, तो उसके बाद हमारे मन में एक डिज़ायर आता है। वो डिज़ायर क्या होता है कि कुछ छोटा सा स्टेप लेना चाहिए चीज़ों को ठीक करने का, या फिर फिर से शुरू करना चाहिए। You know, वो एक छोटा सा एक डिज़ायर हमारे मन में आता है ना कि अब छोड़ो ये सब जो कुछ भी चल रहा है, चलो फिर से शुरू से शुरू करके देखते हैं, कुछ अच्छा करके देखते हैं, अब हम ट्राई करते हैं कि चीज़ें ठीक हो जाए या चीज़ें बेटर हो जाए। तो वो यहाँ पे इंटेंशन इस पर्सन का दिख रहा है। और यहाँ पे मैजिशियन का कार्ड है। मैजिशियन का कार्ड जनरल हम प्रिडिक्शन में बातें करते हैं तो मैजिशियन मैनिफेस्टेशन दिखाता है, बट यहाँ पे मैजिशियन आके ये बता रहा है, अगर एक दूसरा पर्सपेक्टिव हम मैजिशियन का देखें यहाँ पे, तो ये पर्सन हो सकता है कि अपनी बातों से आपको अपनी साइड वापस से अट्रैक्ट करने की कोशिश करे, अपनी गलतियों को सुधारने की कोशिश करे, बातें बनाएं आपके सामने, बातें घुमाएं आपके सामने, पर बातें बनाना और घुमाने का इंटेंशन यही है कि ये पर्सन आपको खोना नहीं चाहता है। अगर ये पर्सन आपको मैनिपुलेट भी करने की कोशिश करेगा तो भी इसीलिए करेगा कि आप इन्हें माफ़ कर दें शायद से, या फिर चीज़ें आप इनके साथ ठीक कर लें। तो कई बार the magician को मैनिपुलेटर भी बोला जाता है, जो अपनी बात मनवाने के लिए अलग अलग तरीके के गेम्स खेलने लगता है। और कई बार मैजिशियन बहुत ज़्यादा प्रेयर करना किसी के लिए, प्रे करना कि चीज़ ये मेरी हो जाए, मेरी काम कर जाए ये चीज़, ये मैनिफेस्टेशन से ही हो, जैसी ही होती है। बट ज़रूरी नहीं है कि हर कोई आपके पर्सन को मैनिफेस्टेशन के बारे में पता हो। पता हो तो हो सकता है कि मैनिफेस्ट कर रहे हैं। आप इनकी एनर्जी फील्ड में दिख रहे हो क्वीन ऑफ कप्स की तरह, और क्वीन ऑफ कप्स यहाँ पे भी आया था। मतलब कि जो आपका केयरिंग नेचर है, जो आपका सपोर्टिंग नेचर है, उसे ये पर्सन अभी प्रेस कर रहा है at this point of time. इस पर्सन को रियलाइज़ हो रहा है कि आपने जैसे इन्हें सपोर्ट किया है, जितना प्यार दिया है वगैरह वगैरह, वो और कोई शायद नहीं दे सकता है। But at the same time यहाँ पे क्वीन ऑफ सॉर्ड्स की भी एनर्जी है। क्वीन ऑफ सॉर्ड्स की एनर्जी और क्वीन ऑफ कप्स की एनर्जी दोनों साथ में आना कई बार दिल और दिमाग का स्ट्रगल भी बताता है एक पर्सन का, कि एक तरीके से हमारे जो इमोशंस हैं वो बहुत ज़्यादा ओवरफ्लो हो रहे हैं, बट um, हम अपने दिमाग से डिसीज़न लेने की कोशिश कर रहे हैं, एक मैच्योर डिसीज़न लेने की कोशिश कर रहे हैं, अपनी इमोशंस को हाइड करने की कोशिश कर रहे हैं, या फिर you know suppress करने, दबाने की, सप्रेस करने की कोशिश कर रहे हैं। तो ऐसा भी हो सकता है कि ये पर्सन, ओ my God, कितने सारे लोग हैं यहाँ पे। ओके, तो ऐसा भी हो सकता है कि यहाँ पे um, ये पर्सन अपने इमोशंस को you know दबाने की कोशिश कर रहे हों। और एक और साइड नोट है यहाँ पे taurus कुछ लोगों के लिए कि हो सकता है ये पर्सन किसी और के साथ में कमिटेड हो और फैमिली um, किसी और के साथ में हो उस पर्सन की, ये भी पॉसिबल है। यहाँ पे थर्ड पार्टी सिचुएशन क्लियर दिख रही है at this point of time. और अगेन ये थर्ड पार्टी सिचुएशन अगर फैमिली दिख रही है तो ज़रूरी नहीं है कि ये कोई थर्ड पर्सन हो रोमांटिक, ये अगेन मदर फिगर या फिर you know ऐसा कुछ भी हो सकता है। हाँ, नाइन ऑफ सॉर्ड्स अगेन दिखा है, eight of pentacle, six of swords and queen of pentacle. Okay, so I won't lie at this point, ऐसा लग रहा है it's too good to be true, but this is true. <laughs> यहाँ पे बॉटम ऑफ द डेक में इस पर्सन के हीलिंग है। इस ये पर्सन खुद को भी हील करना चाहता है, आपके कनेक्शन को भी हील करना चाहता है और समहाउ आपको भी हील करना चाहता है taurus, यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है। ये पर्सन अभी ओवर थिंक करते हुए दोबारा से दिख रहा है इस कनेक्शन को लेके। तो यहाँ पे भी हमने नाइन ऑफ सॉर्ड्स देखा था, नाइन ऑफ सॉर्ड्स यहाँ पे फिर से रिपीट हुआ है और यहाँ पे समझ में आ रहा है कि पर्सन ओवर थिंक कर रहा है, सोच रहा है, बहुत ज़्यादा सोच रहा है। पता है क्या सोच रहा है पर्सन यहाँ पे? एट ऑफ पेंटिकल सोच रहा है। मतलब कि पर्सन ये सोच रहा है कि कैसे इस कनेक्शन पे काम किया जाए, कैसे वर्क किया जाए जिससे कि जिससे कि सिचुएशन को और हम सुधार सके, मैं बेटर फील कर सकूँ, taurus बेटर फील कर सके और चीज़ें बेटर हो सके। मतलब ये पर्सन की जो चीज़ें ठीक करने की जो डिज़ायर है वो ऐसी है कि पहले मैं खुद को ठीक करूँ, फिर मैं इस पर्सन को ठीक करूँ और फिर मैं इस कनेक्शन को ठीक करूँ, समवॉट लाइक that. Because यहाँ पे एक इम्पॉर्टेंट जो हमें मैसेज मिल रहा है या जो चीज़ हमें taurus समझ में आ रही है वो ये भी है कि पर्सन खुद को भी ठीक करने की कोशिश कर रहा है, which is such a nice thing, because यहाँ पे कॉन्स्टेंटली हमें दिख रहा है कि पर्सन अपने इमोशंस को हैंडल करने की कोशिश कर रहे हैं। यहाँ पे अगेन कुछ प्लानिंग दिमाग में चल रही है कि क्या किया जाए, कैसे वर्क किया जाए जिससे कि चीज़ें बेटर हो। यहाँ पे देखिए एक और बहुत ही अच्छी चीज़ है, यहाँ पे सिक्स ऑफ सॉर्ड्स है और क्वीन ऑफ पेंटिकल है। क्वीन ऑफ पेंटिकल अगेन आपकी एनर्जी है taurus, क्वीन ऑफ पेंटिकल भी आप ही हैं। यस, आप किंग ऑफ पेंटिकल भी थे, आप क्वीन ऑफ पेंटिकल भी हैं, आप मेल हैं या फीमेल हैं उससे फ़र्क नहीं पड़ता है, बट, um, समहाउ I believe कि ये पर्सन आपके टूवर्ड्स आने की कोशिश कर रहा है, बट आपके टूवर्ड्स आना is difficult, okay, is difficult, somehow difficult, because यहाँ पे एक ऐसी इमोशन दिख रहे हैं कि अगर ये आपके टूवर्ड्स आएंगे तो इन्हें अपना बहुत कुछ छोड़ना पड़ेगा, ये बहुत ज़्यादा खुशी-खुशी नहीं आएंगे आपके टूवर्ड्स। मतलब, अम, इस पर्सन के अंदर सेंस ऑफ कॉम्प्रोमाइज़ है आपके टूवर्ड्स आने के लिए कि अगर मैं इस, अम, अगर मैं इस कनेक्शन के टूवर्ड्स गया या मैं इस कनेक्शन के टूवर्ड्स गई तो हो सकता है कि मुझे कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़े दूसरी चीज़ों से। तो ये एक फीलिंग आपके पर्सन की दिख रही है। हाँ, काश, अ, हमारी लव लाइफ इतनी कॉम्प्लिकेटेड नहीं होती और चीज़ें ईजिली हो जाती। ओके, सो यहाँ पे bottom of the okay bottom of the deck हम डिस्कस कर चुके हैं। आपकी फीलिंग्स में जजमेंट आया है, जजमेंट क्लियरली बता रहा है कि आप सेकंड चांस चाहते हैं। Um, सो यहाँ पे आप सेकंड चांस चाह रहे हैं, वो यहाँ पे दिख रहा है। आपके इमोशंस दिख रहे हैं किंग ऑफ कप्स से इस पर्सन के लिए। अगेन आप क्वीन ऑफ कप्स भी थे, आप किंग ऑफ कप्स भी थे, यहाँ पे आप पावर कपल भी दोनों बार बार बनते हुए दिख रहे हो। बट एनीवेज यहाँ पे डेथ और रीबर्थ है, तो यस आपको रियलाइजेशन है शायद से कि एक बार चीज़ें ख़त्म हो चुकी है और आप रीबर्थ चाहते हो, चीज़ों में रीबर्थ चाहते हो, अब चीज़ों को शुरू करना चाहते हुए आप दिख रहे हो। अब देखते हैं कि आपके कनेक्शन की एनर्जीज क्या है taurus. I am very curious to know कि इस कनेक्शन की एनर्जी क्या है। मिरेकल्स है इस कनेक्शन की एनर्जी, ओके, पीस है और एक्ट है। Okay, so I don't promote this, इस कार्ड पे जो भी आपको दिख रहा है। सो, यहाँ पे मिराकल्स की एनर्जी है, तो कुछ मिराकल्स हो सकते हैं taurus. मुझे लगता है आउट ऑफ नोवेयर कुछ अच्छी चीज़ें आपके रिलेशनशिप में हो सकती हैं। बैलेंस, अ, भी आया है, एक बैलेंस क्रिएट हो सकता है। हो सकता है कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस हों जिससे चीज़ें बेटर हो जाएं। यहाँ पे पीस भी दिख रहा है। अम, ऐसा लग रहा है कि पीस और हार्मनी भी आ, आ रहा है आपके कनेक्शन में, या फिर बहुत टाइम बाद ऐसा हो सकता है कि आपके कनेक्शन में पीस बन रहा हो और आपके पर्सन एक्चुअली एक्शन लेने का यहाँ पे सोच रहा हूँ, because यहाँ पे एक्ट आया है। तो मुझे आप लोगों के, अम, This is looking good. Okay Taurus, ये अच्छा दिख रहा है। और कुछ लेते हैं, कुछ सजेशंस, कुछ गाइडेंस यूनिवर्स की तरफ से। No need to worry, reconsider, wait, success. Okay, perfect timing. Okay, perfect timing बता रहा है कि बहुत ज़्यादा आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा ये समझने में कि ये कनेक्शन किस डायरेक्शन में जा रहा है, इस कनेक्शन का क्या होने वाला है। आपको क्लैरिटी जल्दी मिलेगी, I think एक आध महीने में या फिर कुछ हफ्तों में। सबसे पहला कार्ड आया है, प्यारा सा कार्ड यूनिवर्स की साइड से हमें रीअश्योरेंस के नो नीड टू वरी, चिंता करने की कोई बात नहीं है, <laughs> चीज़ें अच्छी ही टर्न आउट होंगी आपके लिए। ओके, और यहाँ पे रिकंसिडर है। सी रिकंसिडर यहाँ पे आके ये बता रहा है कि कुछ आप कर रहे हैं इस कनेक्शन में, किसी रास्ते पे आप चल रहे हैं, कुछ आप ऐसा कर रहे हैं जो आपको नहीं करना है। यहाँ पे या तो ये आपकी नेगेटिव थिंकिंग भी हो सकती है, या फिर आपके इल्यूजन्स भी हो सकते हैं, या फिर सिचुएशन को वैसे देखना जैसी सिचुएशन है नहीं वो भी हो सकता है। तो ये मैं आप पे छोड़ूंगी because ये आपकी और यूनिवर्स के बीच की बात है, मुझे ये नहीं पता है। तो यहाँ पे एक्चुअली एक एंजल खड़े हुए हैं जिन्होंने हाथ जोड़े हुए हैं, तो ये एंजल आपको देख के हाथ जोड़े हैं कि प्लीज़ ऐसा मत करो। तो आप क्या कर रहे हो ऐसा? हम्म, क्या आप बहुत ज़्यादा अपसेट हो रहे हो? क्या आप बहुत ज़्यादा टेंस्ड हो? आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग कर रहे हो? तो यहाँ पे लिटरली आपके एंजल्स हाथ जोड़ के बोल रहे हो don't do this Taurus, we love you, no need to worry, चिंता की कोई बात नहीं है। और यहाँ पे वेट भी है, वेट बता रहा है कि इंतज़ार करिए, पेशेंस रखिए, सारी चीज़ें एक दिन में फिगर आउट करने की कोशिश मत करिए, धीरे धीरे आपको चीज़ें समझ में आएंगी, आपको रास्ते दिखेंगे taurus. और उसके बाद सक्सेस है। अब I don't know आप किस पर्सन के साथ अपनी लव लाइफ में सक्सेसफुल हो रहे हो, बट आपकी लव लाइफ में सक्सेस लिखी है। तो अगर आप ये सोच रहे हो मुझे कोई नहीं मिलेगा और पता नहीं मेरा क्या होगा, मेरे सारे कनेक्शंस ऐसे ही होते हैं, अगर ऐसी कुछ भी इमोशंस आपके दिमाग में आ रहे हैं तो प्लीज़ ऐसा मत सोचिए, आपके साथ पॉजिटिव चीज़ें ही होंगी। ओके, अब, अम, मैं आपको बताती हूँ कि यहाँ पे कौन-कौन से साइंस हैं और फिर हम अल्फ़ाबेट्स लेंगे। I need to drink water first, क्योंकि हमने इतने सारे कार्ड्स का यूज़ किया है तो यहाँ पे सारे साइंस हैं, बट मैं आपको मेजर साइंस बताती हूँ, ठीक है, जो मेजर अरकानास आए हैं वो बताती हूँ। यहाँ पे कैप्रिकॉन्स स्ट्रॉन्ग है, मकर राशि, और स्कॉर्पियोज स्ट्रॉन्ग है, वृषभ राशि। हम्म, उसके बाद में यहाँ पे कौन दिख रहे हैं हमें मेजर अरकाना में?
यहाँ पे सैजिटेरियस दिख रहे हैं, धनु राशि। यहाँ पे वर्गो, taurus और कैप्रिकॉन की एनर्जी भी बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है, मतलब कि कन्या राशि है, वृषभ राशि है। आपके पर्सन भी taurus हो सकते हैं। और कैप्रिकॉन्स मकर राशि हमें फिर से दिख रहे हैं। लियोज हमें स्ट्रॉन्ग दिख रहे हैं, सिंह राशि। सैजिटेरियस हमें फिर से दिख रहे हैं, धनु राशि। उसके बाद में ओके एरीज दिख रहे हैं, मेष राशि स्ट्रांगली। यहाँ पे जेमिनाई भी है, मिथुन राशि। लिब्रा है, तुला राशि। एक्वेरियस दिखे थे हमें, कुंभ राशि। ओके, आपको आपके पर्सन का नाम का फर्स्ट लेटर मिल सकता है या आपके नाम का फर्स्ट लेटर मिल सकता है, वो फर्दर कंफर्मेशन होगा। यहाँ पे प्लीज़ अपने इंट्यूशन को फॉलो करें और अपनी हीलिंग पे ध्यान दें। So we have the letter A and D and E and N and G Q W and M. Okay, तो ये सारे लेटर्स हैं। Um, अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा। Take good care of yourself and I will see you next time. Hit the like button. <laughs> Bye.